किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम KDS 992 soyabean वैरायटी के बारे में बात करेंगे। वैसे तो मार्केट में KDS प्रजाति की कई उन्नतशील वैरायटियाँ पहले से ही उपलब्ध हैं, जैसे कि KDS 726, KDS 753 और KDS 344। लेकिन इन वैरायटियों की सबसे बड़ी समस्या यह है कि ये वैरायटियाँ पकने में काफ़ी ज़्यादा समय लेती है। तो इस समस्या को देखते हुए महात्मा फूले कृषि विद्यापीठ राहुरी महाराष्ट्र के कृषि वैज्ञानिकों द्वारा KDS 992 soyabean वैरायटी को विकसित किया गया है। किसान भाइयों, ये वैरायटी 2021 में लॉन्च की गई थी और इस समय पर महाराष्ट्र में इस वैरायटी की काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। अब अगर KDS 992 के बारे में थोड़ी डिटेल से बात करें तो इस वैरायटी को फुले दुर्वा के नाम से जाना जाता है और ये वैरायटी अधिक उत्पादन देने के साथ साथ एक मध्यम अवधि में पकने वाली वैरायटी है। अगर अन्य विशेषताओं के बारे में बात करें तो इस वैरायटी में बैंगनी रंग के फूल आते हैं और इस वैरायटी में गुच्छों में फलियाँ आती है। अगर बीज के बारे में बात करें तो बीज का रंग सुनहरे रंग का होता है और बीज की नाभि चॉकलेटी रंग की होती है और दाना मोटा होता है और 100 बीज का वजन 14 से 16 ग्राम तक होता है। अगर पौधे के बारे में बात करें तो पौधे की ऊंचाई ढाई से तीन फीट तक होती है और एक पौधे में आठ से दस शाखाएं निकलती हैं और एक शाखा में बीस से तीस फलियां होती है। इस वैरायटी की फलियां चिकनी होती हैं और पिचानवे प्रतिशत फलियों में तीन बीज होते हैं। इस वैरायटी की पत्तियों का आकार बड़ा होता है और पांच पत्तियां एक साथ आती हैं और पत्तियों का रंग गहरा हरा होता है। अगर पकने के समय के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, ये ज़मीन के आधार पर थोड़ा ज़्यादा समय ले सकती है, लेकिन मिनिमम 100 से 105 दिनों में ये वैरायटी पककर तैयार हो जाती है। अगर उत्पादन के बारे में बात करें तो इस वैरायटी का उत्पादन भूमंडलम सीड्स के ट्रायल प्लाट पर अक्टूबर 2022 में 17.5 क्विंटल प्रति एकड़ तक निकला है। यह ट्रायल प्लाट बेड पद्धति से लगाया हुआ था और बेड की चौड़ाई दो फीट थी और ड्रिप लाइन चार फीट पर थी और एक बेड पर दो लाइन लिया गया था और बेड पर लाइन से लाइन के बीच की दूरी 18 इंच थी और पेड़ से पेड़ के बीच की दूरी 6 इंच थी। और इस ट्रायल प्लाट में सोयाबीन के पूरे जीवन काल में एनपीके उन्नीस उन्नीस उन्नीस, बारह इकसठ जीरो, जीरो बावन चौंतीस और जीरो जीरो पचास जैसे खादों का ड्रिप द्वारा डोज दिया गया था। इसके अलावा अगर कीट और रोग प्रतिरोधक क्षमता के बारे में बात करें तो इस प्रजाति में येलो मोजेक वायरस के लक्षण बहुत कम दिखाई दिए और तना छेदक की समस्या भी कहीं-कहीं पर दिखाई दी। तो आप ये मान सकते हैं कि यह जो वैरायटी है ये कीट और रोगों के प्रति ज़्यादा सहनशील है।
लेकिन अब बात यह आती है कि क्या यह वैरायटी मध्य प्रदेश में भी सक्सेसफुल हो पाएगी। तो किसान भाइयों, मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि यह वैरायटी मध्य प्रदेश के लिए रिकमेंड नहीं है। मतलब कि हमारे कृषि वैज्ञानिकों द्वारा यह वैरायटी मध्य प्रदेश के लिए अनुशंसित नहीं है। लेकिन अगर आप फिर भी इस वैरायटी को लगाना चाहते हैं तो आप ट्रायल के तौर पर थोड़ी सी जगह पर इस वैरायटी को ज़रूर ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर आप मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो आप अपने बड़े एरिया में इस वैरायटी को ना लगाएं। और अगर आपको इस वैरायटी का बीज खरीदना है तो आप वीडियो स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं इन नंबर पर संपर्क करके इस वैरायटी को बीज खरीद सकते हो। इस वैरायटी का बीज भूमंडलम सीड्स द्वारा प्रदान किया जा रहा है, तो आप नंबरों पर संपर्क करके भूमंडलम सीड्स के अधिकारियों से संपर्क कर सकते हो। तो आपको यह वैरायटी कैसी लगी और इस वैरायटी के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके अवश्य बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।